दोस्तों, home loan एक ऐसा लोन है जो काफ़ी लंबे टाइम तक चलता है और इसीलिए हम जितना लोन लेते हैं करीब करीब उतना ही अमाउंट इंटरेस्ट का बन जाता है लोन चुकाते चुकाते। तो इस वीडियो में जानेंगे किस तरह से आप अपना इंटरेस्ट का अमाउंट कम करवा सकते हो, किस तरह से आप अपना home loan जल्दी से जल्दी ख़त्म करवा सकते हो ताकि आप अपने home loan पे ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट की सेविंग्स कर सकें। तो फ्रेंड्स, बने रहिएगा इस वीडियो में। हम डिस्कस करने वाले हैं चार ऐसे तरीके जिससे आपको इंटरेस्ट का फ़ायदा होने वाला है अगर आपका home loan चल रहा है या फिर या फिर आप home loan लेने की प्लानिंग कर रहे हैं। तो एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं लेके आता हूँ काम के वीडियोज़ जिसमें होता है फ़ायदा हम सभी लोगों का। साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको इन वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। आज home loan हमारे को साढ़े छः से सात परसेंट के बीच में मिल रहा है। जी हाँ, रेट ऑफ इंटरेस्ट काफ़ी कम हो गया है home loan पे, और जिन लोगों का home loan पहले से चल रहा है उन लोगों का home loan किसी का आठ परसेंट पे, किसी का नौ परसेंट पे, किसी का दस और इनफैक्ट कुछ लोगों का ग्यारह बारह परसेंट पे भी home loan चल रहा है। जनरली एनबीएफसी कंपनीज ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट लेती हैं और बैंक्स कम रेट ऑफ इंटरेस्ट लेती हैं। तो जिन लोगों ने पहले अपना home loan किसी एनबीएफसी कंपनी से करवाया हुआ है, हो सकता है वो ग्यारह बारह परसेंट का home loan पे ब्याज दे रहे हो। जबकि आज की अगर हम बात करें तो आज home loan आपको साढ़े छः से सात परसेंट के बीच में बड़ी ही आसानी से मिल रहा है। तो अगर आप ज़्यादा इंटरेस्ट दे रहे हैं तो आप किस तरह से अपना इंटरेस्ट बर्डन कम करवा सकते हैं, इंटरेस्ट का बोझ आप किस तरह से अपना कम करवा सकते हैं। तो पहला सबसे आसान तरीका मैं आपको बताने वाला हूं वो है बैलेंस ट्रांसफर। जहां से भी आपका लोन चल रहा है, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट वो बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ज़्यादा लगा रहा है तो उनके यहाँ से आप अपना लोन किसी दूसरी जगह ट्रांसफ़र करवा लीजिए जहां आपको सस्ता रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा हो। फ्रेंड्स, विश्वास मानिए, अगर एक परसेंट भी आपको ब्याज दर कम मिलता है किसी दूसरे जगह पे तो आप ज़रूर बैलेंस ट्रांसफ़र करवा लीजिए, क्योंकि home loan इतने लंबे समय तक चलता है, एक परसेंट का बेनिफिट भी एक्चुअल टर्म्स में काफ़ी मायने रखेगा। इसीलिए कोशिश करके बैलेंस ट्रांसफ़र करवा लीजिए जल्दी से जल्दी, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो सके। खास तौर पे बैलेंस ट्रांसफ़र उन लोगों को तो करा ही लेना चाहिए जिन लोगों ने अपना home loan अप्रैल 2016 के पहले लिया हुआ है। अप्रैल 2016 में एक नया रूल आया था और home loan MCLR rates पे मिलने लगे थे, यानी कि जो भी लेंडिंग रेट कम रहेगा जिसमें बोरोवर का फायदा होगा वो रेट बैंक को या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को लगाना होगा। पर ये उन लोगों के लिए एप्लीकेबल है जिन लोगों ने अपना home loan अप्रैल 2016 या उसके बाद में लिया है। जिन लोगों ने अप्रैल 2016 के पहले अपना home loan लिया हुआ है उनका रेट ऑफ इंटरेस्ट लोन पे ऑटोमेटिक कम नहीं होता है, उनको या तो रिक्वेस्ट करके या बैलेंस ट्रांसफर करवा के ही अपना home loan कम करवा सकते हैं। दूसरा फ्रेंड्स, मैं बताना चाहूँगा, जब भी आप home loan लेने की सोचें तो सबसे पहले ये देखें कि आप कितने साल में उसको रीपे करना चाहते हैं। अगर आप 10 साल में उसको रीपे कर सकते हैं या 15 साल में रीपे कर सकते हैं तो 20 साल के लिए लोन कभी भी ना लें, ये सोच के कि हर महीने आपका ईएमआई कम जाएगा। नहीं, अगर आप लोन को जल्दी उतार सकते हो तो जल्दी उतार दीजिए, टेन्योर रिपेमेंट का कम रखिए। जितना कम आप टेन्योर रखेंगे उतना कम आपको इंटरेस्ट के तौर पे देना पड़ेगा home loan के ऊपर में। कई बार हम लालच में पड़ जाते हैं और ये सोचते हैं कि 20 साल के लिए अगर home loan लेते हैं तो हर महीने ईएमआई हमारे को कम देना पड़ेगा, पर हम एक्चुअल में ये सोचते नहीं है कि एक्चुअली में हम अगर 20 साल के लिए लोन लेते हैं तो करीब करीब जितना लोन लेते हैं उतना ही इंटरेस्ट के तौर पे दे देते हैं। तो दो रुपए की चीज़ आपको चार रुपए की पड़ती है और वहीं अगर आप 10 साल में उसको पूरा कर दोगे तो दो रुपए की चीज़ आपको तीन रुपए की पड़ेगी। इसीलिए जो लोग टेन्योर कम रख सकते हैं उनको कम से कम रिपेमेंट टेन्योर रखना चाहिए ताकि ब्याज उनके ऊपर में ज़्यादा ना पड़े। तीसरी टिप जो मैं यहाँ पे देना चाहूँगा, मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आपके पास में कभी भी इकट्ठे कहीं से पैसे आ जाएं या इकट्ठे हो जाएं तो आप वो पैसे अपना home loan चुकाने में लगा दें। उससे ये फ़ायदा होगा कि आपका आउटस्टैंडिंग प्रिंसिपल कम हो जाएगा। तो या तो आप अपना ईएमआई कम करवा सकते हो या अपना टेन्योर कम करवा सकते हो home loan का। ईएमआई कम करवाने के लिए मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, मैं यही सजेस्ट करूंगा आप अपना टेन्योर कम करवा लें जब भी आप बैंक को इकट्ठा पैसा home loan के एवज में। और लास्ट में फ्रेंड्स चौथी टिप मैं आपको ये बताना चाहूँगा, जिस तरह से हमारी इनकम हर साल बढ़ती है उसी तरह से अगर आपने लोन लिया हुआ है तो हर साल आपको अपना ईएमआई का अमाउंट बढ़वा लेना चाहिए, कम से कम पाँच परसेंट तो बढ़वा ही लेना चाहिए। अगर आप दस हज़ार रीपे कर रहे हो हर महीने अपने home loan के एवज में, तो एक साल बाद बैंक को रिक्वेस्ट करके आपको उसको साढ़े दस हज़ार या ग्यारह हज़ार करवा लेना चाहिए। ये आदत आप बना के रखोगे तो आप देखोगे कि आपका home loan काफ़ी जल्दी उतर गया है और इंटरेस्ट का जो प्रेशर है वो काफ़ी कम हो गया है आपके ऊपर में आने वाले टाइम में आप ये महसूस करोगे। तो फ्रेंड्स ये चार बातें हैं, आप इनका ध्यान रखिए और अगर आप इनमें से किसी एक को भी अप्लाई करते हो अपने ज़िंदगी में तो आप देखोगे कि आपने एक्चुअली में home loan पे जो इंटरेस्ट बैंक को दिया है वो काफ़ी कम दिया है इन कंपैरिजन अगर आप इनमें से कोई भी एक बात फॉलो नहीं करोगे तब। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा, क्योंकि मैं लेके आता हूँ वीडियोस इन्वेस्टमेंट के ऊपर में, टैक्स के ऊपर में और फाइनेंस के ऊपर में, जिसमें होता है फायदा हम सभी लोगों का।